जय हिंद दोस्तों, bihar polytechnic entrance exam 2023 का फॉर्म डेट बढ़ेगा या नहीं, एग्ज़ाम कब तक होगा, यह दो चीज़ों को आज की इस वीडियो में जानेंगे। दोस्तों सबसे पहले एक चीज़ आप सभी को बता दें, bihar polytechnic का अगर एग्ज़ाम का डेट बढ़ेगा तो आप सभी निश्चित रहें कि आप सभी का जो है एग्ज़ाम का जो फॉर्म डेट है वो भी बढ़ेगा। अगर एग्ज़ाम डेट बढ़ा तो आप सभी का फॉर्म का जो डेट है वो भी बढ़ेगा। आप सभी जैसे कि जान रहे हैं कि मात्र दो दिन बचा हुआ है bihar polytechnic का फॉर्म फिलअप का टाइमिंग। आज तेरह मई हो चुका है, आप सभी का पंद्रह मई तक लास्ट डेट फॉर्म बचा हुआ है। अब बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो अभी तक फॉर्म फिलअप नहीं किए हैं, वह सभी स्टूडेंट से आग्रह है कि bihar polytechnic entrance exam 2023 का फॉर्म भर ले। आप सभी एग्जाम के लास्ट डेट के इंतजार में न रहें, ठीक है। लास्ट डेट में कभी-कभी सर्वर डाउन रहता है तो वहाँ पर आप सभी को समस्या का सामना करना पड़ेगा। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप सभी फॉर्म जल्द से जल्द अपना भर के आप एक निश्चिंत हो जाए और अपना प्रिपरेशन पर ध्यान दें। अब बात आ रहा है कि सर अगर फॉर्म का डेट नहीं बढ़ा तो आप सभी का एग्जाम कब तक होगा। तो आप सभी को क्लियर मेंशन कर दे, अगर आप सभी का फॉर्म का डेट नहीं बढ़ेगा तो आप सभी का जो एग्जाम है वो जून में हो जाएगा। जून में हो जाएगा। जून कब तक होगा तो जून के मिड वीक में हो जाएगा, मतलब 15 से 20 तारीख के बीच में आप सभी का हो जाएगा। अगर मान लीजिए कि अगर 15 मई के जगह पर आप सभी का एग्जाम डेट, फॉर्म डेट जो है वो बढ़ा दिया जाए, 15 दिन और बढ़ा दिया जाए, तो मान लीजिए 15 मई तक आप सभी का लास्ट डेट था, अगर 15 दिन और बढ़ा दिया जाए तो आप सभी का जो टोटल जो डे हो जाएगा वो तीस, तीस मई तक हो जाएगा। तो 30 मई तक जैसे ही आप सभी का होगा तो आप सभी का एग्जाम का जो है ना डेट जो है वो जुलाई कर दिया जाएगा। अब आप सभी के एक चीज़ मन में डाउट आ रहा होगा कि सर जब फॉर्म डेट से एग्ज़ाम डेट को बढ़ने से क्या लेना देना है, इसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, आप सभी को तो कंडक्ट करा देना चाहिए। तो आप सभी को एक चीज़ बता दें, bihar polytechnic में जितने भी कॉन्ट्रैक्टर हैं जो एग्ज़ाम को कंडक्ट कराते हैं वह सभी जो है ना लेंदी प्रोसेस वाले हैं, वह सभी फास्ट नहीं है, वो ऑनलाइन के तरह यूपी पॉलिटेक्निक के तरह नहीं करते हैं, वो लोग एकदम स्लो प्रोसेस करते हैं। मान लीजिए अगर जून महीने में अगर वो कराएंगे तो मान लीजिए अगर पंद्रह मतलब परसों अगर ख़त्म हो जाएगा तो वह सभी एनालाइज कर लेंगे कि कितना फॉर्म भराया है। फॉर्म भराने के बाद वह सभी अपने डिवाइड करेंगे और सभी कब जो कॉलेज होते हैं जो कराते हैं एग्ज़ाम सेंटर जो फाइंड करते हैं उनको दिया जाएगा और वही लोग जो है आप सभी का एग्ज़ाम सेंटर बताएंगे। मान लीजिए वैशाली से हैं तो आप सभी का छपरा दिया जाए या सिवान दिया जाए या पूर्णिया दिया जाए, इस प्रकार से पश्चिम चंपारण वालों को मुजफ्फरपुर दिया जाए या पटना दिया जाए, इस तरीके से वह सभी जो है सेंटर चूज़ करते हैं। और सेंटर चूज़ करने में काफ़ी ज़्यादा समय लगता है, सेंटर वालों को पैसा दिया जाता है, सेंटर वालों को मैनेजमेंट बताया जाता है, नहीं तो अगर क्वेश्चन वायरल हो जाए, क्वेश्चन लीक हो जाए तो वो बहुत सारी जो है प्रॉब्लम होती है। तो यह सभी जिम्मेदारी के कारण जो है आप सभी का जो है एग्ज़ाम अगर पंद्रह मई तक रहेगा तो आप सभी का जून में होगा।
अगर 30 मई तक अगर आप सभी का फॉर्म डेट बढ़ा दिया जाए 15 दिन, तो आप सभी का जुलाई में होगा। अगर जुलाई में भी बात किया जाए तो आप सभी का वही 10 जुलाई 15 जुलाई में होगा। अगर ऐसे बात किया जाए तो आप सभी का जून में हो जाएगा, ठीक है। अगर बात किया जाए तो अब बात आ रहा है आप सभी का कि एग्जाम कब तक होगा। अब आप, आप सभी का प्रॉब्लम है कि फॉर्म डेट बढ़ेगा या नहीं। तो देखिए अभी तक जो है फॉर्म का जो रेशियो है वो बहुत ही कम भराया है। पिछले वर्ष जो है फॉर्म जो है पीई का जो है पीई का डेढ़ लाख भराया था, पीई का जो है वो डेढ़ लाख भराया था। और बात किया जाए paramedical polytechnic engineering, part time polytechnic engineering, सभी मिला के तीन से साढ़े तीन लाख जो बच्चे हैं वो फॉर्म फिलअप किए थे। साढ़े तीन लाख के आसपास जो है सभी बच्चे फॉर्म फिलअप किए थे। बात किया जाए सिर्फ और सिर्फ पॉलिटेक्निक इंजीनियरिंग की तो उसमें डेढ़ से दो लाख बच्चे पार्टिसिपेट किए थे। तो अगर मान लीजिए इतना इनका जो डाटा है, इतना स्टूडेंट को हर साल फॉर्म फिलअप करवाने का जो इन लोगों का रेशियो है, अगर इनका कंप्लीट नहीं होता है तो ये लोग टाइम को बढ़ाएंगे, ये लोग टाइम को बढ़ाएंगे और टाइम को बढ़ाएंगे तो आप सभी का एग्जाम का भी डेट जो है वो बढ़ेगा। ये आप सभी निश्चिंत रहें और ये चीज़ों को आप सभी ध्यान में रख लें। एक चीज़ और आप सभी के मन में अगर डाउट है कि सर तैयारी कैसे करें, तो आप सभी को मैं बता रहा हूँ, लगातार बार बार बता रहा हूँ कि bihar polytechnic में क्वेश्चन का जो रेशियो होता है वो काफ़ी हार्ड लेवल का रहता है। वो आप सभी का नॉर्मल नॉर्मल क्वेश्चन नहीं दिए जाते हैं। जैसे कि झारखंड पॉलिटेक्निक में सबसे सरल क्वेश्चन डाले जाते थे, तो इस बार जो है बिहार झारखंड पॉलिटेक्निक में हार्ड लेवल का डाला गया है। तो bihar polytechnic में आप सभी उम्मीद नहीं करें, आप सभी फिजिक्स को अच्छे से पढ़ाई करें, केमिस्ट्री को अच्छे से पढ़ाई करें, मैथ सब्जेक्ट को अच्छे से पढ़ाई करें, सभी का न्यूमेरिकल देखें, सभी का कॉन्सेप्ट्स को समझें, तभी जाकर आप सभी का जो है bihar polytechnic का एंट्रेंस एग्जाम क्रैक हो सकता है, अन्यथा नहीं होगा। अगर आप सभी एक चीज़ बता दें, अगर आप सभी सिर्फ और सिर्फ यूट्यूब के भरोसे बैठे हुए हैं कि फलाना नाम के यूट्यूब चैनल से अगर हम पढ़ाई कर लेते हैं तो मेरा जो है सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट हो जाएगा, तो ये आप सभी भ्रम में हैं। आप सभी को बिल्कुल बता दें, आप सभी बिल्कुल भ्रम में हैं। इस भ्रम से निकलिए और आप सभी फोकस कीजिए स्टडी पर। सेल्फ स्टडी जो आप सभी का जो रिजल्ट देगा वो रिजल्ट दुनिया के कोई कोना में कोई भी टीचर आप सभी को नहीं देने वाला है। तो आप सभी यूट्यूब के चक्कर में न रहकर आप सभी ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करें अपना सेल्फ स्टडी पर, ठीक है। मेरी बातें आप सभी को कुछ स्टूडेंट को समझ में आ रहे होंगे और कुछ स्टूडेंट को नहीं समझ में आ रहे होंगे, लेकिन बार-बार आप सभी को बता रहा हूँ सेल्फ स्टडी पर ज़्यादा फोकस करें। कंसेप्ट समझ नहीं आ रहा है तो वह चीज़ यूट्यूब पर मारे और यूट्यूब पर उस कंसेप्ट को समझकर फिर से आ जाइए सेल्फ स्टडी पर। सेल्फ स्टडी में अगर आप सभी को मेरी बातें अच्छे से समझ में नहीं आ रहा है कि यूट्यूब को इग्नोर क्यों किया जा रहा है, तो एक चीज़ आप सभी को मैं बता रहा हूँ, आप यूट्यूब पर जाएं, किसी भी चैनल के जैसे आप फॉलो कर रहे हो उन चैनल पर सिर्फ आज फोकस कीजिएगा। मान लीजिए अगर आप लाइव उनकी वीडियो देख रहे हैं या लाइव लेक्चर देख रहे हैं तो वह क्या कर रहे हैं, आपको एक घंटा डेढ़ घंटा, एक घंटा डेढ़ घंटा आप सभी का समय लेंगे और टोटल क्वेश्चन आप कितना कराएंगे तो सिर्फ दस, सिर्फ पाँच, सिर्फ आठ, टोटल क्वेश्चन आप सभी को दस क्वेश्चन कराएंगे। आप सभी का जो है एक घंटा है, मतलब आप सभी का साठ मिनट आप सभी का सिर्फ छः, दस क्वेश्चन को सॉल्व करने में लग रहा है। सोचिए आप सभी कितना क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे और कितना आप सभी का नॉलेज होगा। वही अगर आप सेल्फ स्टडी करते हैं, यकीन मानिए आप एक घंटा में जो है ना आप कम से कम बीस से पच्चीस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। यकीन मानिए एक घंटा में आप पच्चीस, बीस, पच्चीस का तीस तीस क्वेश्चन आप सॉल्व कर लेंगे। स्पीड का पकड़ का अगर आप सभी का अगर अच्छा हो जाएगा तो। इसलिए आप सभी सेल्फ स्टडी पर ज़्यादा फोकस करें, यूट्यूब के चक्कर में ना जाए और पेड कोर्स में लगातार बता रहा हूँ कि पेड कोर्स के चक्कर में ना आए, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आप सभी को bihar polytechnic से जुड़ी किसी भी प्रकार का जो समस्या था वो डाउट हो गया, ठीक है।